हेलो नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों और मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं भरत कुमार और आप सभी का स्वागत है me and my YouTube class की एक खास इंपॉर्टेंट अपडेट के अंतर्गत। हाँ बिल्कुल, अभी JNVU के अंतर्गत CBCS System को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूजन था कि भी ये जो CBSE जो सिस्टम है CBCS, जिसको हम कहते हैं चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल से हम बात करेंगे। एक्चुअली पहले क्या था कि जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये सिस्टम है क्या, और फिर ये कहा था कि ये अभी पीजी लेवल पर यानी जो पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं, जैसे एमए करते हैं, तो उनके ऊपर तो ये सिस्टम लागू हो गया था। लेकिन यूजी अंडर ग्रेजुएट जैसे अभी बीए करते हैं first year second year third year, तो उनके लिए क्या ये अप्लाई होगा? अगर होता है तो क्या सिर्फ जोधपुर के कैंपस में होगा, मतलब JNU के, या फिर उनके जो रिलेटेड जो कॉलेजें हैं जहाँ पर भी वहाँ पर भी होगा। तो अभी अकेडमिक काउंसलिंग की जो बैठक हुई थी गत शुक्रवार को, तो उस बैठक में फैसला लिया गया है कि अब ये जो CBCS System है वह उनके संबंध JNU के संबंध जो कॉलेज हैं, गवर्नमेंट कॉलेज, अभी प्राइवेट के बारे में भी फैसला नहीं लिया गया है, बट गवर्नमेंट कॉलेज के बारे में कहा गया है कि वहाँ पे CBCS System होगा। जैसे बात करें कि ये कौन-कौन से, जैसे अब जोधपुर के संबंध रिलेटेड जो कॉलेजें आती है वो कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, अगर ऐसा पूछा जाए तो देखिए, एक तो <clears throat> ये जो सिस्टम है वह जोधपुर में लागू होगा, ठीक है, जोधपुर के अलावा बाड़मेर में होगा, ठीक है, किस कहाँ पे होगा, बाड़मेर में होगा, जालोर में होगा, क्योंकि ये जहाँ जहाँ पर JNU की कॉलेजें हैं वहाँ वहाँ पर ये जो सिस्टम है वो अप्लाई होने वाला है। ये सिंपल सा ध्यान रखिएगा। अब जैसे बात करें तो सिंपली ये जो डिसीजन है वह अकेडमिक काउंसलिंग के अंतर्गत लिया गया है। तो अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, कि इनमें लिया गया। अब यहाँ पर भी क्या है कि जो गवर्नमेंट कॉलेज हैं उन गवर्नमेंट कॉलेज में गत शुक्रवार को आ, काउंसलिंग की जो बैठक हुई थी उसमें इस फैसले पर क्या लगा दी है, मोहर लगा दी है कि भाई ये जो CBCS System है वह इन JNU की इस जो संबंध जो कॉलेज हैं उनमें ये सिस्टम है वो लागू होने वाला है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो, इसमें सिर्फ ध्यान रखिएगा कि जो भी स्टूडेंट होगा, जो भी स्टूडेंट होगा जो यहाँ पर करने वाला है, उनमें अकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट एक रिकॉर्ड होगा, उसमें उनका एक, एक मतलब कहते हैं ना, एक पोर्टफोलियो बनेगा कि उसमें उसने कितने सेमेस्टर क्लियर किए वो पूरा रिकॉर्ड रहता है, तो उसकी जो मार्क है वो उसमें क्रेडिट होते हैं। और अब हम बात करते हैं, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर बात करते हैं कि ये जो CBCS जो सिस्टम है वह किन के लिए लागू होने वाला है, ये मैंने पहले भी बताया था, पुनः वापस बताता हूँ कि इस ईयर यानी इस बार जो अकेडमिक ईयर 2023-24 में एडमिशन लिए हैं या अभी प्रक्रिया चल रही है तो उसमें एडमिशन लेते हैं तो उनके ऊपर ये सिस्टम लागू होने वाला है, यानी अभी फर्स्ट ईयर में है जो और नेक्स्ट ईयर सेकंड ईयर में आएंगे। तो अब बात करते हैं कि इस बार अगर सेकेंड ईयर में जो है, जो थर्ड ईयर में है उनके ऊपर ये CBCS System लागू नहीं होगा। अभी जो फ्रेश एडमिशन है ना उनके ऊपर ये लागू होने वाला। <clears throat> अब बात करते हैं कि इस फैसले पर मुहर तो लग गई है, मुहर तो लग गई है कि भाई अब ये CBSE system है वह अब लागू होगा, लेकिन अभी जितने भी प्राइवेट कॉलेज हैं, जितने भी प्राइवेट कॉलेज है, इन प्राइवेट कॉलेज के ऊपर लागू होगा या नहीं होगा, इसको लेकर अभी कोई अभी फैसला नहीं लिया गया, ये ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर कि इस नई व्यवस्था से विद्यार्थियों को क्या होगा, लाभ होगा या हानि होगी, क्योंकि आप जैसे अभी एडमिशन लेते हैं JNU में तो आपको अभी ये नई सिस्टम से फेसअप करना पड़ेगा, तो क्या इससे फ़ायदा है या नुकसान है, तो आ, हम आपको यहाँ पर बता देते हैं, आप खुद एवोल्यूशन कीजिएगा। देखो सिस्टम से हम बात करें कि पहले क्या होता था, जैसे सिंपल सी बात करें तो जैसे फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर, हर साल एक एक एग्जाम होता था, हर साल एक एक एग्जाम होता था, एक एक मतलब एक एक बार साल में ईयरली एग्जाम होता था, यानी तीन तीन साल में तीन बार एग्जाम देकर वो उसको डिग्री है वो पास हो जाती, यानी तीनों बार अगर कोई स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में पास होता है, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर पास होता है, तब जाके उसे क्या मिलती थी, डिग्री मिलती थी। क्या मिलती थी, तब जाके उसे डिग्री मिलती थी। अदरवाइज मान लीजिए वो फर्स्ट ईयर करता है और फिर बीच में ड्रॉप कर देता है तो वो जीरो है, उसका कोई मतलब नहीं है। तो पहला फ़ायदा तो ये होगा। पहला फ़ायदा क्या होगा, देखो आपको यहाँ पे बता दें कि यहाँ पर इस बार क्या होगा, जैसे मान लीजिए ये ईयर है, ठीक है, अगर कोई फर्स्ट ईयर कर रहा है तो अब फर्स्ट ईयर की जैसे बात करता हूं मैं, तो हर अब इसमें सीबीएस में होता क्या है आपको पता होगा कि एक साल में दो बार एग्जाम होंगे, यानी सेमेस्टर वाइज होगा, हर यानी पर ईयर में दो सेमेस्टर एग्जाम होंगे। एक तो जैसे बात करते हैं हाफ ईयरली और फाइनली होता है, तो हर बार दो सेमेस्टर होंगे। कितने होंगे, दो सेमेस्टर। अगर एक स्टूडेंट जैसे मान लीजिए अभी फर्स्ट ईयर में है और वो दोनों सेमेस्टर क्लियर करता है, दोनों सेमेस्टर क्या कर लेता है, क्लियर कर लेता है, तो उसे क्या मिलेगा, तो उसे मिलेगा जो जिस फैकल्टी या जिस कोर्स को वो कर रहा है तो उसका उसके सर्टिफिकेट मिलेगा। क्या मिलेगा उसे, सर्टिफिकेट मिलेगा। तो पहला फ़ायदा तो ये हो गया कि अगर वो एक साल ही कर देता है, कॉलेज बीच में छोड़ देता है तो सर्टिफिकेट मिलेगा। अब बात करते हैं कि आ, इसमें भी यानी सेकंड ईयर में भी वो आ, फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर, यानी अगर देखा जाए, मैं सिंपली ऐसे बता देता हूँ कि एक दो और फिर सेकंड ईयर में तीन और चार सेमेस्टर, ठीक है ना, तो इस तरह से वो आ, ये सेमेस्टर भी क्लियर करता है, तो इस बार इसे आ, मिलेगा डिप्लोमा। क्या मिलेगा, डिप्लोमा, ठीक है ना। इस बार इसे क्या मिलता है, डिप्लोमा, यानी चार सेमेस्टर क्लियर करने पर उसे डिप्लोमा मिलता है। और फिर बात करें कि अगर वो पूरे छः सेमेस्टर यानी थर्ड ईयर के तो एक सेमेस्टर ये और एक ये, यानी पूरे के पूरे छः सेमेस्टर वो क्लियर करता है तो उसे डिग्री भी मिलेगी। तो अब पहले पहली चॉइस तो ये फ़ायदा हो गया स्टूडेंट को कि अगर वो बीच में ड्रॉप आउट करता है तो उसे इस तरह की फैसिलिटी मिलेगी। और सबसे बढ़िया एक चीज़ और होने वाली है इस सिस्टम में, ये तो आप समझ गए हैं, ठीक है। दूसरा फ़ायदा क्या होगा, दूसरा फ़ायदा क्या होने वाला है तो वो देखिए, ठीक है। दूसरे फ़ायदे के बारे में बात करें तो अब मान लीजिए पहले ऐसा होता था कि आ, कोई स्टूडेंट है वो जैसे JNVU में है, अब उसे अपनी यूनिवर्सिटी बदलनी है। मान लीजिए JNVU से MLSU जाना है, JNU जाना है या और अदर किसी कॉलेज में उसको जाना है, तो फिर यूनिवर्सिटी नहीं बदली जा सकती थी। जैसे मान लीजिए अगर JNVU का है तो वो JNVU के अंदर किसी अलग अदर अदर कॉलेज में जा सकता था, लेकिन अगर JNVU का स्टूडेंट है उसको MLSU में जाना है यानी यूनिवर्सिटी बदलनी है तो वो सिस्टम नहीं होता था। लेकिन इस बार क्या होगा, जब ये CBCS system लागू होगा तो विद्यार्थी है वो यूनिवर्सिटी बदल सकता है, यूनिवर्सिटी चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना, यूनिवर्सिटी चेंज कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा होगा, ये बहुत बढ़िया हुआ क्योंकि ये दोनों सिस्टम अगर देखें तो स्टूडेंट के लिए फ़ायदा ही है। स्टूडेंट के लिए फ़ायदा है कि उसे जो भी करेगा ईयरली उसे सर्टिफिकेट मिलेगा, ठीक है ना, उसे डिप्लोमा मिलेगा, डिप्लोमा मिलने के बाद इसकी लास्ट में डिग्री मिलेगी। तो इस तरह से उसे लॉस नहीं होगा कि एक साल भी पढ़ा है तो JNVU की ओर से उसे वो दिया जाएगा, ठीक है। और यूनिवर्सिटी चार्ज, यूनिवर्सिटी अगर वो चेंज करना चाहता है तो वो यूनिवर्सिटी चेंज कर सकता है, ये उसे फ़ायदा रहेगा, सिंपली बात है। अब यहाँ पर एक बात करें कि JNVU की ओर से ये जो सिस्टम लागू किया गया है, अगर ये देखा जाता है तो ये स्टूडेंट के लिए फ़ायदा है। अब बात करते हैं भाई कि क्या लॉस होगा, लॉस क्या होगा, और मतलब ओवरऑल तो फ़ायदा ही है। लॉस अगर देखा जाए तो ऐसा कोई लॉस वाली बात नहीं है, बट ये है अगर बच्चा सोचे कि भाई मुझे एक साल में एक ही एग्ज़ाम देना होता था और इस बार मुझे आ, ये नया सिस्टम लागू होता है तो इस बार मुझे दो एग्ज़ाम देने होंगे, तो ये वर्कलोड पड़ सकता है उसके ऊपर, ठीक है ना। यानी एक जो नहीं पढ़ने वाला है वो ये सोचेगा, अदरवाइज ये सिस्टम, ये जो आ, लगने वाला नियम है वो काफ़ी फ़ायदा देने वाला है। और ये अब क्लियर हो चुका है कि अब JNVU के PG में तो ऑलरेडी ये सिस्टम लागू हो गया था और UG में भी अब ये लागू हो रहा है इस सेशन से। तो अगर आपके कोई डाउट है या आपको कुछ समझ नहीं आया है तो बिल्कुल ये जो अपनी जो क्लासेस है इसमें आपको कॉलेज और C B B S T C की क्लासेस वगैरह अवेलेबल होती है। अब आप कहेंगे सर इसमें फिर एग्ज़ाम कैसे होगा, तो देखो ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि ईयरली एग्ज़ाम होता है तो इस अकॉर्डिंग आपका जो पहला सेमेस्टर होगा, ठीक है ना, अगर बात करें कि पहला सेमेस्टर है तो पहला सेमेस्टर आपकी आ, मतलब हर सिक्स ईयर मतलब सिक्स मंथ्स के आसपास होता है, तो ये नवंबर के आसपास होगा, नवंबर दिसंबर के, ठीक है ना, नवंबर दिसंबर में पहला सेमेस्टर होगा। और दूसरा जो सेमेस्टर होता है वो होगा आपके मार्च के आसपास, ठीक है ना, यानी मार्च तो छोड़ दीजिए, अप्रैल में होगा। कब होगा? अप्रैल और मई में ये होगा। तो इस तरह से दो सेमेस्टर अलग अलग टाइम पे होंगे। और इसमें क्या होगा कि सत्तर नंबर के तो पेपर होंगे, सत्तर नंबर का पेपर होगा प्लस थर्टी नंबर का जो आंतरिक मूल्यांकन होगा। क्या होगा? आंतरिक मूल्यांकन होगा। इस तरह से ओवरऑल मिलाकर ये सौ नंबर हो गया एक पेपर, ठीक है। हर सब्जेक्ट का यही पैटर्न रहने का है, मतलब फिर प्रैक्टिकल है तो थोड़ा चेंज हो सकता है। तो आई होप आपको ये जो अपडेट थी समझ में आ गई होगी और ये जो सिस्टम है वो अब लागू होने वाला, तो अपने सभी डियर स्टूडेंट्स को ये शेयर कर दीजिएगा, उन्हें बताइएगा ये चैनल से जुड़े रहें, क्योंकि हर कोई न्यू जो अपडेट है शायद आपकी जेएनयू के अकॉर्डिंग है तो आपके काम आएगी। तो मिलते हैं दोबारा आपसे महत्वपूर्ण अपडेट में, तब तक अगर आपको कोई डाउट है ज़रूर पूछिएगा। Thank you so much and take care.